अर्थव्यवस्था के संदर्भ में वास्तविक प्राकृतिक दर शब्द का क्या अर्थ है? ए. वो दर जिस पर केंद्रीय बैंक दूसरे बैंकों को पैसा उधार देता है। बी. वो दर जिस पर बैंक रातों रात स्वीकृत सरकारी प्रतिभूतियों के एवज में आरबीआई से उधार लेते हैं। सी. वो दर जिस पर अन्य बैंक केंद्रीय बैंक को पैसा उधार देते हैं। डी. वास्तविक ब्याज दर जो शून्य आउटपुट गैप और स्थिर मुद्रास्फीति के अनुरूप हो। डी। वास्तविक ब्याज दर जो शून्य आउटपुट गैप और स्थिर मुद्रास्फीति के अनुरूप हो। प्राकृतिक दर शब्द मूल रूप से एक बंद अर्थव्यवस्था के लिए विकसेल अठारह सौ अट्ठानवे द्वारा प्रतिपादित किया गया था। आधुनिक समय में न्यू कीन्सियन मौद्रिक नीति ढांचे में प्राकृतिक दर को आमतौर पर ब्याज की वास्तविक दर के बराबर किया जाता है, जो कि शून्य उत्पादन अंतराल और व्यापार चक्र पर स्थिर मुद्रास्फीति के अनुरूप है। जल जीवन मिशन JJM के संबंध में कथनों पर विचार करें। एक, मिशन को वर्ष 2019 में जल शक्ति मंत्रालय के तत्वाधान में लॉन्च किया गया था। दो, यह संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्य छह एस डी जी छह को बढ़ावा देता है और उसका समर्थन करता है। तीन, यह पानी के लिए एक समुदाय आधारित दृष्टिकोण है और इसमें व्यापक सूचना, शिक्षा और संचार शामिल है। चार, JJM स्थानीय स्तर पर पानी की एकीकृत मांग और आपूर्ति पक्ष प्रबंधन पर ध्यान केंद्रित करता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही विकल्प विकल्पों का चयन कीजिए। ए एक और चार, बी एक, दो और चार, सी एक, तीन और चार, डी उपरोक्त सभी। डी उपरोक्त सभी। जल जीवन मिशन की परिकल्पना ग्रामीण भारत के सभी घरों में 2024 तक व्यक्तिगत घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से सुरक्षित और पर्याप्त पेयजल उपलब्ध कराने के लिए की गई है। ये अनिवार्य तत्वों के रूप में स्रोत स्थिरता उपायों को भी लागू करेगा, जैसे कि भूजल प्रबंधन, जल संरक्षण, वर्षा जल संचयन के माध्यम से पुनर्भरण और पुनः उपयोग करना। यह जल के प्रति सामुदायिक दृष्टिकोण पर आधारित और इसमें व्यापक सूचना, शिक्षा और संचार को एक प्रमुख घटक के रूप में शामिल किया जाएगा। JJM पानी के लिए एक जन आंदोलन बनाना चाहता है, जिससे यह सबकी प्राथमिकता बन जाए। यह छह सूडानी पाउंड लक्ष्य।
सभी के लिए स्वच्छ पानी और स्वच्छता है को बढ़ावा देता है और समर्थन करता है। इसरो ने हाल ही में अपना SSLV डी एक मिशन लॉन्च किया है। नीचे दिए गए कथनों पर विचार करें और सही कूट संयोजन चुनें। एक, यह 500 किलोग्राम तक के पेलोड के प्रक्षेपण को पूरा करने के लिए एक छोटा उपग्रह प्रक्षेपण यान है। दो, यह लॉन्च ऑन डिमांड आधार पर उपग्रहों को पृथ्वी की निचली कक्षाओं में लॉन्च करेगा। तीन, SSLV को तीन ठोस चरणों के साथ कॉन्फ़िगर किया गया है और SSLV का पहला प्रक्षेपण सफल रहा। एक, केवल एक बी, एक और दो सी, एक और तीन डी। उपरोक्त सभी। बी, एक और दो इसरो ने लॉन्च ऑन डिमांड आधार पर पृथ्वी की निचली कक्षाओं में 500 किलोग्राम तक के उपग्रहों के प्रक्षेपण को पूरा करने के लिए एक छोटा उपग्रह प्रक्षेपण यान SSLV विकसित किया। एक मिशन EOS शून्य दो एक सौ पैंतीस किलो का उपग्रह भूमध्य रेखा से लगभग 350 किलोमीटर की निचली पृथ्वी की कक्षा में लॉन्च किया। यह मिशन आज़ादी सेट उपग्रह को भी वहन करता है। उपग्रह का पहला प्रक्षेपण अभीष्ट उद्देश्य को पूरा नहीं कर पाया और यह इच्छित कक्षा से दूसरी कक्षा में चला गया। SSLV को तीन ठोस चरणों के साथ कॉन्फ़िगर किया गया है। इच्छित कक्षा में उपग्रह का प्रवेश एक तरल प्रणोदन आधारित वेक ट्रिमिंग मॉड्यूल के माध्यम से प्राप्त किया जाता है। यह मिनी, सूक्ष्म या नैनो उपग्रहों 10 से 500 किग्रा द्रव्यमान को 500 किलोमीटर तलीय कक्षा में प्रक्षेपित करने में सक्षम है। यह मांग के आधार पर अंतरिक्ष में कम लागत वाली पहुंच प्रदान करता है। यह कम टर्न अराउंड समय, कई उपग्रहों को समायोजित करने में लचीलापन, लॉन्च ऑन डिमांड व्यवहार्यता, न्यूनतम लॉन्च इंफ्रास्ट्रक्चर आवश्यकताएं आदि प्रदान करता है। निति आयोग की शासी परिषद के संदर्भ में सही संयोजन चुनें। एक, निति आयोग के उपाध्यक्ष शासी परिषद के प्रमुख होते हैं। दो, शासी परिषद सचिवालय GCS संसद प्रश्नों, RTI प्रश्नों, CPGRAMS शिकायतों और अन्य संबंधित मुद्दों को संभालता है। एक, केवल एक, बी, केवल दो, सी, एक और दो दोनों, डी, उपरोक्त में से कोई नहीं।
बी। केवल दो। निति आयोग एक प्रमुख निकाय है, जिसे विकास के आख्यान को आकार देने में राज्यों की सक्रिय भागीदारी के साथ राष्ट्रीय प्राथमिकताओं और रणनीतियों की एक साझा दृष्टि विकसित करने का काम सौंपा गया है। निति आयोग की शासी परिषद में भारत के प्रधानमंत्री, विधायिका के साथ सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री, अन्य केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल, पदेन सदस्य, उपाध्यक्ष, पूर्णकालिक सदस्य और विशेष आमंत्रित सदस्य शामिल हैं। शासी परिषद सचिवालय जीसीएस शासी परिषद की बैठकों का समन्वय करता है। यह निति आयोग के सभी कार्य क्षेत्रों, प्रभागों और इकाइयों की गतिविधियों का समन्वय भी करता है। जीसीएस संसद में प्रसार के लिए निति आयोग की वार्षिक रिपोर्ट से संबंधित मामलों के समन्वय के लिए नोडल डिवीजन के रूप में कार्य करता है। यह प्रभाग संसद प्रश्नों, स्थायी समिति के मामलों, आरटीआई प्रश्नों, सीपीजीआरएएमएस शिकायतों और जीसीएस से संबंधित वीआईपी संदर्भों को भी देखता है। अपने तेजी से विकास और बढ़ते वैश्विक उपयोग के कारण स्टेबल कॉइन सुर्खियों में है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, स्टेबल कॉइन एक प्रकार का डिजिटल या क्रिप्टोकरेंसी है। दो, इसका मूल्य एक स्थिर संपत्ति से आंका जाता है, जैसे कि यूएस डॉलर या सोना। तीन, इसमें निवेशकों द्वारा उन्हें रखने के लिए कोई कानूनी और वित्तीय जोखिम शामिल नहीं है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही विकल्प विकल्पों का चयन कीजिए। एक, केवल एक, बी, एक और दो, सी, दो और तीन, डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। बी, एक और दो। स्टेबल कॉइन एक डिजिटल मुद्रा है जिसका मूल्य एक स्थिर संपत्ति से जुड़ा होता है, जैसे कि यूएस डॉलर या सोना। आज क्रिप्टो पारिस्थितिकी तंत्र में सबसे प्रसिद्ध स्थिर मुद्रा टीथर यूएसडीटी है। स्टेबल कॉइन देश के विधि निर्माताओं या केंद्रीय बैंकों द्वारा उपयोग के लिए अधिकृत नहीं है, जिसका अर्थ है कि निवेशकों को उन्हें रखने के लिए कानूनी और वित्तीय जोखिम उठाना होता है।